तो गाइज चान्नी की जन में आपको बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाने जा रहे है पाया रेसिपी सबसे पहले हम पायों को अच्छी तरह से साफ कर लिए साफ करने के बाद इसे छोटे चोटे टुकड़ों में काट लिए और कुकर में डाल दिए अब इसमें हम डाले गाइस हम च्छी तरह जड़े होता हम तीन से चार सिटी में लगाएंगे अब हमारे को गरमें तीन से चार सिटी लग्ड चुका है अब इसे छूले से निचें तार देडेतें तक अब भिटर निकाल कर देखते हैं कि हमारा पाया अच्छे से बोईल हुआ है या नहीं हुआ है अब हम कुकर का धकर निकार है अब चलिए देखते हैं हमारा पाया अच्छे से बोईल हुआ है या नहीं देखें कितना अच्छे से बोईल होगे अब चलिए पायों में मसाले हम क्या क्या डालेंगे आपको दिख पाड़र और दो तेज़ पता अब चलिए अब हमें गेस के तरफ चलते हैं तो फिर गड़ाई को गर्म हो चुकी है इसमें डालेंगे दो तो तेल चादा में इसमें तेल यूज नहीं करें हम आए तेल कोम अच्जी तरह से गर्म उने देते हैं तेल काम आरे जिव हम डालेंगे दो तेह पता अब हम तेल में डालेंगे कंटा हूँ अच्छी तरह से गोल्लियन नहें तक भूल लेंगे अब हम प्याज को तब तक चलाते रहेंगे जब तक हमारा प्याज गोल्लिन ब्राउन ना हो जाए अब देखिए हमारा प्याज गोल्लिन ब्राउन धेले करके होनी लगा इसमें अब हम डालेंगे मसालो को जो हम अपना मसाला पेस्ट करके रखेते और एड़ करेंगे धन्या पाउडर, अब हम सारे मसालों को प्याज में एड़ कर देंगे, मसाले और प्याज को अच्छी तरह से चला लेंगे, अब हम मसालों में एड़ करेंगे, नमक, स्वाद अनुसर, खल्दी पाउडर, आधी चमच, अब हम सारे मसालों को अच्छी तर अब हम हम मसालों में अपने अपनी मतन भाया को मेटन भाया को महान universal कर छुके थे अब हम सारे मतन भायोм को मसालों में एज करतлись अभूस्य तरह से मुँलत लेंगे यह सारे मतन भायों को हम अच्छी तरह से मसालों में मिलेंब् la dh frequently to Mountain from the це ज़क्राहिटा से लिट देंगे और एक से दो मिन्ट के लिए करेंगे से ठक के पका लेंगे एक से दो मिन्ट हो चुके है अब इसका ढग्न करेंगे और पायो में पायो मतन को अच्छी तरह आया हो तो लाइक एंड सेस्क्राइब तो जित कमेंट करना भूले थांक यू